Hello guys what's up I hope आप लोग अच्छे और बहुत ही कमाल के होंगे। तो आज एक बहुत ही कमाल का पैक स्टोर में आया हुआ है, जो कि करीब एक या डेढ़ महीने में एक ही बार आता है। एंड मैं आपको हाईली सजेस्ट करूँगा कि उस पैक को आप ओपन कीजिए ज़रूर, क्योंकि उससे बेस्ट पैक नहीं है कोई पूरे MK MOBILE में, अगर आपको डायमंड चाहिए तो। एंड इस पैक का नाम है ELITE NETHERREALM ELDER GOD PACK। बड़ा कमाल का पैक है गाइस। एंड क्यों बड़े कमाल का है? क्योंकि मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि इसमें कितने परसेंट चांस है डायमंड कैरेक्टर मिलने के। पहली बात तो ये 14 डायमंड्स कंटेन करता है, इसके अंदर 14 डायमंड्स हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि करके सारे डायमंड्स, और मैं इनको अभी कैलकुलेट करूँगा, ठीक है, कैलकुलेट करूँगा और आपको मैं बताऊँगा कि टोटल कितने डायमंड्स हैं और कितने परसेंट चांस है। मतलब 14 डायमंड्स तो मैंने बता दिया, मतलब कितना परसेंट चांस है एक डायमंड कैरेक्टर मिलने का। तो एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है गाइस, I am done. करीब 27.47, मतलब 47, हाँ 47% के आसपास चांस है एक डायमंड कैरेक्टर मिलने का। मतलब हर 4 पैक्स में एक डायमंड मिलना कंपलसरी है, मिलेगा ही मिलेगा, कोई डिनाई नहीं। भले ही आपका किस्मत कितना ही ख़राब क्यों ना हो, आपको मिलना ही मिलना है। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं करीब 15,000 सोल्स इस पर स्पेंड करने वाला हूँ। तो देखते हैं मुझे कितने डायमंड्स मिलते हैं। नो प्रॉब्लम। हाँ, ये एक थोड़ी दिक्कत है इस पैक के अंदर कि इसके अंदर बेसिक गोल्ड कार्ड भी है आउट वर्ल्ड पैक की तरह, लास्ट जो पैक ओपनिंग मैंने की थी। बट इस पैक के साथ ऐसा सीन नहीं है, आपका किस्मत कितना भी ख़राब हो क्यों ना, भले आप कितने ही न्यू प्लेयर हो, कितने ही ओल्ड प्लेयर हो, आपको डायमंड्स मिलेंगे ही मिलेंगे, और इस बात की गारंटी मैं देता हूँ। इसलिए मैं अपने सोल स्पेंड कर रहा हूँ। और नहीं, नहीं मिला, कोई दिक्कत नहीं। और क्योंकि बस एक ही कार्ड है इस पैक के अंदर, मतलब कोई भी सपोर्ट कार्ड नहीं है, ना ही कोई इक्विपमेंट कार्ड है, ना ही कोई लेवल अप कार्ड है, तो ये थोड़ा अनफॉर्चुनेट है न्यू प्लेयर्स के लिए। बट चांसेस बहुत ज़्यादा है, तो ये सबसे बेस्ट पैक है। और क्योंकि एक ही कार्ड है इसलिए मैं बहुत ही आराम से पैक ओपनिंग करूँगा, पूरा एनिमेशन देख के पैक ओपन करूँगा, क्योंकि एक ही कार्ड आएगा ऑब्वियसली। तो ये हो गया मेरा तीसरा पैक। क्या बात है, बहुत बढ़िया कार्ड मिला। बस अगर मेरा क्लासिक स्कॉर्पियन मैक्स आउट नहीं हुआ होता। <laughs> और ये रहा मेरा फोर्थ पैक।
बात है जब ये पैक ऑफर में रहता है ना तो इससे बेस्ट पैक तो कोई है ही नहीं, क्योंकि करीब थर्टी थ्री परसेंट चांस होता है, मतलब ऑफ होता है, और उस टाइम पे ये पैक यार मतलब ये पैक बेस्ट है उस टाइम पर, क्योंकि सोच के देखो यार थ्री हंड्रेड सोल्स के अंदर आपको मिल रहा है twenty seven percent chance diamond character मिलने का। और बात यह है कि इसमें जल्दी सेल आते ही आते आता ही नहीं है। लास्ट टाइम मेरे हिसाब से फाइव या सिक्स मंथ पहले आया था एक सेल, तो उस समय इस पर मतलब थ्री हंड्रेड सोल्स में मिल रहा था। मिल जाए। ये क्या हो गया यार, I think मैंने फाइव पैक्स ओपन कर लिया शायद यार, अभी तक तो मिल जाना चाहिए था। ठीक है यार, कभी कभी थोड़ा लेट हो जाता है, don't worry. ये मतलब अगर शुरू में लेट हो जाता है ना तो बाद में ये मैनेज कर देता है, तो वो टेंशन की कोई बात नहीं है यार। चलो चलो मिल जाए डायमंड। अरे क्या हो रहा है, कहीं मेरा बैड लक मेरा साथ तो नहीं दे रहा है, या मुझे बहुत सारे डायमंड मिल गए इसलिए मुझे नहीं मिल रहा है। यार ऐसा बात तो नहीं होना चाहिए। चांसेस के हिसाब से इस पैक में आराम से मुझे डायमंड ही मिलने चाहिए, क्योंकि twenty seven point forty seven percent chance है। लॉजिकली हर फोर फाइव पैक ओपन करने के बाद एक पैक मतलब एक डायमंड तो मिलना कंपलसरी है इस पैक के अंदर। और ये रहा डाई, क्या हो रहा है यार, हम ऑलमोस्ट टू थाउजेंड सोल्स स्पेंड कर दिया है। अब मेरा माइंड काम नहीं कर रहा है, ये चल क्या रहा है। सॉरी थ्री थाउजेंड सोल हम स्पेंड कर दिए, हम तो ध्यान ही नहीं दिए सोल्स के ऊपर। थर्टी वन थाउजेंड सोल्स थे मेरे पास ना। अरे यार ये हो क्या रहा है, हमको समझ में नहीं आ रहा है भाई। डायमंड कहाँ गए यार? प्लीज गॉड डायमंड दे दे, ऐसा मत कर यार। यार एक तो ये लोडिंग स्पीड इतना स्लो है ना यार, कसम से इतना स्लो। ओ नो यार, ये फिर से हो रहा है यार, ये फिर से हो रहा है, और इस बार ये मेरे साथ हो रहा है यार। हम विश्वास नहीं किए थे कि इस पैक के साथ भी ऐसा हो सकता है गाइस। ये बहुत बुरा है, ये सही में बहुत ही ज़्यादा बुरा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, बट अब ये हो रहा है। वाह, और इस पैक के साथ हो रहा है। ये तो कभी हम सपने में भी इमेजिन नहीं कर सकते थे कि इस पैक में मुझे इतना डिफिकल्ट होगा। फिर से डार्क रिटर्न, अरे यार, हम फोर थाउज़ेंड सोल्स स्पेंड कर चुके हैं। यार, एक तो यार लोडिंग स्पीड इतना ज़्यादा लगता है ना कभी कभी हद है। और डेवलपर्स बोल रहे थे कि हमने इंप्रूवमेंट कर दिया है लोड मतलब पैक ओपनिंग को। कोई इंप्रूवमेंट मुझे नज़र नहीं आ रही है। मिल जा। और डायमंड नहीं मिल रहा मुझे। लगता है जब तारे गर्दिश में चल रहे होते होते हैं ना तो कुछ करना नहीं चाहिए। ठीक है गाइस, इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं यार। अभी हम और दो तीन पैक ओपन करेंगे जब तक मुझको डायमंड नहीं मिल जाता। Welcome back guys. तो एक्चुअल में हुआ क्या ना कि जब मैंने और चार पाँच पैक ओपन किया ना तो मुझे कंटिन्यूसली दो तीन डायमंड्स लगातार मिल गए। तो मैंने करीब ट्वेंटी थाउजेंड सोल्स स्पेंड कर दिए और मुझे शायद एट या नाइन डायमंड्स मिल चुका है। तो मैंने डिसाइड किया कि बाकी के जो रिमेनिंग सोल्स हैं ना, मैं उस वो भी इस पर स्पेंड करूँ कर रहा हूँ। तो let's do this again. और मुझे इस बार उम्मीद है कि बहुत सारे डायमंड मिलेंगे, क्योंकि नाइन या एट हमको याद नहीं ठीक से, कुछ ऐसा ही अमाउंट मिल चुका है मुझे। और मैं इंस्पायर हो चुका हूँ कि नहीं यार ये पैक ठीक है। मैंने बहुत जल्दी इसे जज कर दिया था, तो हो जाता है कभी-कभी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। जैसा कि कभी भी जल्दी जज करना नहीं चाहिए। और ये पैक भी काफ़ी अच्छा है, इसको मैंने शुरू में जज कर दिया था क्योंकि मुझे फाइव या फाइव थाउजेंड सोल्स के अंदर एक भी डायमंड नहीं मिला, या फोर थाउजेंड सोल्स के अंदर। हाँ, हम थोड़ा निराश हो गए थे, लेकिन हम ट्रैक पे वापस आ गए। और हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को लगे कि नहीं मुझे डायमंड्स नहीं मिला है, मैं बस बोलने के लिए बोल रहा हूँ। तो आप मेरी कलेक्शन वाली वीडियो को, और अभी मैं एंड में वीडियो मतलब डायमंड्स को गिनूंगा, वहाँ से दोनों को काउंट कर सकते हैं। I think मुझे जेड मिली, दो या तीन जेड मिल चुकी है, कवाल दो कवाल मिले, उसके बाद रेडन भी मिला, शायद दो रेडन मिल चुका है। क्या बात है कवाल। तो गाइस मेरे पास फ्यूज़न फोर कवाल था और आप यहाँ देख सकते हैं कि फ्यूज़न सेवन हो चुका है। हाँ, तो ये पैक सीरियसली अच्छा है, ठीक है। कभी कभी टाइम लग जाता है इस पैक को सोल देने में, बट अगर आपके पास नाइन या टेन थाउजेंड सोल है तो आपको डायमंड कम देखा टू डायमंड्स इन ए रो, ऐसा ही हुआ था गाइस उस टाइम पे, जस्ट ऐसा ही हुआ। क्या बात है यार, फ्यूज़न नाइन हो गया। प्लस बहुत सारे लोगों के पास नेदरियम जो कैरेक्टर्स हैं ना वो मैक्स आउट नहीं होते हैं, तो यह पैक उनके लिए बेस्ट है अगर उनके पास कोई नेदरियम कैरेक्टर मैक्स आउट नहीं है तो। वो हो थ्री डायमंड्स इन ए रो, इसी की मैं बात कर रहा था यार। ये पैक कमाल का है, ठीक है। मैंने जितनी भी बुरी बातें बोली हो, सॉरी सॉरी गेम, माफ़ कर देना मुझे, मैंने बहुत जल्दी जज कर लिया यार तुझे।
एल्डर गॉड केंजी जो कि मैक्स आउट हो चुका है ऑलरेडी और फिफ्टीन पैक शायद हम ओपन कर सकते हैं आराम से। दो गोल्ड चैलेंज कैरेक्टर इन एरो। हाँ पर कॉस्ट तो इस पैक का काफ़ी ज़्यादा है सही में। सिर्फ एक कार्ड मिलेगा और फोर फिफ्टी सोल्स इसका प्राइस है। बट ये जो भी डायमंड कंटेन करता है ना, काफ़ी अच्छे डायमंड्स कंटेन करता है, जिसके कारण ये मतलब प्राइस उतना ज़्यादा लगता नहीं है। जैसे अगर कोई न्यू प्लेयर इस पैक को ओपन करेगा ना यार, तो मैं इस बात की गारंटी दे सकता हूँ कि उसे फोर या फाइव थाउजेंड सोल्स के अंदर कम से कम तीन डायमंड्स तो मिल ही जाएंगे, अगर कोई न्यू प्लेयर ओपन कर रहा है तो। ये डिपेंड करता है इस गेम के अंदर कि न्यू प्लेयर ओपन कर रहा है या ओल्ड प्लेयर ओपन कर रहा है। क्या बात है, जेड मिल गई। तो फ्यूज़न जीरो थी जेड मेरे पास और अब हो गई जेड फ्यूज़न फोर। एंड एक बार फिर से हम आपको इन्फॉर्म कर देते हैं, मतलब मेरे कलेक्शन के ऊपर जो मैंने वीडियो बनाई है वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि मेरे पास कौन से डायमंड्स कौन से क्या बोलते हैं फ्यूज़न के थे। और अभी एंड में मैं सारे डायमंड्स फिर से आपको दिखाऊंगा, तो आप फिर वहाँ से देख लेंगे। क्या बात है, two diamonds in a row. यार यही बात है इस पैक की, जब नहीं मिलता तो नहीं मिलता है, और जब मिलना शुरू होता है ना तो कंटिन्यूसली दो तीन डायमंड्स मिल जाता है। यस, फ्यूज़न फाइव हो गया। जेड, जेड मतलब क्या बोलूँ, सबको पता है कि जेड गेम के one of the best character है, खासकर एम के इलेवन जेड, क्योंकि पॉइजन, ब्लीड और क्या बोलते हैं उसको, फायर, हाँ तीनों से हील होती है जेड और स्लो कर देती है ओपोनेंट को। मतलब इसका भी कुछ रेन वाला हिसाब है, मतलब रेन का इसका वाला हिसाब है, ये पहले आई थी ऑब्वियसली, रेन ने तो इसकी कॉपी कर लिया, पर रेन भी उतना इफेक्टिव नहीं है। जेड के केस में क्या है कि जेड के केस में आप जितनी बार भी बेसिक अटैक करेंगे ना, हर सेकंड या थर्ड जो बेसिक अटैक होगा वो स्लो हो ही जाएगा। मतलब चांसेस सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट है, बट एवरी सिंगल टाइम ये काम करता है। एल्डर गॉड केंजी भी काफ़ी कमाल का कैरेक्टर है, जिनको नहीं पता मैं उनको बता देता हूँ कि अगर एल्डर गॉड केंजी आपकी टीम में है और अगर आपका कोई भी टीममेट मरता है, सॉरी क्या बोल रहे हैं हम, नहीं नहीं मरता नहीं है, अगर कोई भी किसी भी टीममेट को एल्डर गॉड केंजी मारता है अपोनेंट के, तो वन बार ऑफ पावर तीनों को मिलता है एल्डर गॉड केंजी के टीममेट्स को। पर ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जब एल्डर गॉड केंजी क्या करता है, हाँ टीम में रहता है ना, तो जितने भी एल्डर गॉड टीममेट्स होते हैं ना, सब इम्यून टू क्रिटिकल हिट होते हैं, है ना कमाल की बात। मतलब अगर एल्डर, एल्डर गॉड केंजी है आपके पास, तो कोई भी एल्डर गॉड आपकी टीम का क्रिटिकल हिट नहीं लेगा, जिससे आपका टीम के सर्वाइवल टाइम बढ़ जाता है, क्योंकि ज़्यादा डैमेज क्रिटिकल हिट और लीथल ब्लोस होता है, और लीथल ब्लो का तो ज़्यादा है, मतलब इक्विपमेंट्स कुछ है नहीं, तो सब कोई क्रिटिकल हिट ही यूज़ करता है। ऐसे ही कभी कभी इन ए रो मतलब सिर्फ गोल्ड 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 मिलता रहता है तो निराश हो जाता है मन मेरा भी। सिनोक भी वैसे काफ़ी अच्छा कैरेक्टर है, मतलब अटैक के मामले में नहीं, अटैक तो उसका काफ़ी कम है, लेकिन उसका जो इफेक्ट है कि जब भी वो किसी नहीं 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 जब भी सिनोक या अपोनेंट के टीममेट में से कोई भी टीममेट मरता है ना, तो 25% सिनोक का अटैक गेन होता है, हो जाता है। मतलब अगर चार बंदे मर चुके हैं पूरी फील्ड में, मतलब छः में से, तो करीब 100% डैमेज बूस्ट मिल जाएगा सिनोक को। तो अच्छा एबिलिटी है। चलो यार मिल भी जाए। देखो यार ऐसा ही हो जाएगा बीच बीच में, तो आप निराश मत हो जाना। मतलब मैं निराश हो गया था शुरू में, बट ऐसा हो जाता है कभी कभी कि कंटिन्यूसली नहीं मिलता। Two thousand, three thousand, four thousand souls आप स्पेंड कर देंगे और हो सकता है डायमंड मिलेगा नहीं, तो आप दो मिनट के लिए मतलब डाउट में आ जाएंगे कि यार सही में इस पैक में आप सोल स्पेंड करूँ या नहीं करूँ। देखा जैसा भी मुझे डायमंड मिल ही नहीं रहा है, बट मुझे विश्वास है कि अभी डायमंड मिलेंगे तो कंटिन्यूसली एक या दो या तीन डायमंड्स मुझे कंटिन्यूसली मिल जाएंगे। एग्जैक्टली मैंने इतने ज़्यादा सोल्स आज तक कभी स्पेंड नहीं किया। इस पैक पे मैंने हार्डली जब स्टार्टिंग में टाइम पे ही आया था तो मैंने इस पर शायद फोर या फाइव थाउजेंड सोल्स ही स्पेंड किए थे, और उस सोल्स के अंदर है ना कि दो एक या दो डायमंड्स तीन डायमंड मिल ही जाते थे मुझे हमेशा। तो ये मेरा फर्स्ट टाइम है कि इतने ज़्यादा सोल्स मैं इस पैक, इस पैक पर स्पेंड कर रहा हूँ। टू थाउजेंड बचा हुआ है बस। ठीक है, कम से कम दो डायमंड्स तो मेरे हिसाब से और मिलेंगे मुझे आराम से। यार खुल जा भाई, खुल जा यार, इतना स्लो क्यों चलता है मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा है कभी कभी। ओह भाई साहब, कम से कम अभी छः सात सेकंड तो ऐसे ही लगा होगा।
अब शायद सिर्फ चार पैक बचे हुए हैं। ठीक है, नो रिग्रेट, मतलब मुझे कोई रिग्रेट नहीं है कि मैंने अपने सोल इस पर स्पेंड किया, क्योंकि मुझे काफ़ी सारे डायमंड मिल चुके हैं, शायद तेरह चौदह, हाँ बारह या तेरह डायमंड शायद मुझे मिल चुके हैं। ठीक है, काउंट तो मैं करने वाला हूँ वैसे भी। वो बुल्स आई, ये हुई, हुई ना बात, जो डायमंड चाहिए था वही मिला। अब ये हो गया है फ्यूज़न सेवन। चलो अब टावर में मुझे और हेल्प मिल जाएगी बॉस फाइट्स में। हम्म। यार रेडन गेम के one of the best characters में से एक है, और अभी चांसेस रेडन के मिलने का मात्र वन परसेंट था, वन पॉइंट थ्री सिक्स। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है। हो हो क्या बात है, कवाल। इससे लेकर तो शायद फ्यूज़न एट हो जाएगा शायद। हम्म, फ्यूज़न एट हो गया। चलो अब हम कवाल को भी यूज़ कर सकते हैं टावर बैटल्स के अंदर, क्योंकि कवाल भी डिसेंट फ्यूज़न हो चुका है। अरे यार खोल जाए यार कसम से, इतना धीरे क्यों? दस सेकंड तो ऐसे ही वेस्ट हो जाता है। हो हो three diamonds in a row guys, मैंने बोला ना जब मिलता है तो लगातार दो तीन डायमंड्स मिल जाता है। तो ये पैक ओपनिंग सफल हो चुकी है। तो कितना और एक पैक मैं ओपन कर सकता हूँ, चलो कर लेते हैं। मैं सोल कलेक्ट कर लूँगा टावर रिफ्रेशर्स के लिए फिर बाद में। ये हुई ना बात, four diamonds in a row, इसी की मैं बात कर रहा था गाइस, इसी की मैं बात कर रहा था। तो ओपनिंग काफ़ी टेरिबल हुई, बट एंडिंग में तबाही मचा दी इस पैक ने। तो अब मैं सबसे पहले कलेक्शन आपको दिखाऊंगा और जितने मेरे पास डायमंड्स हैं उनको मैं काउंट करूंगा। और मेरे प्रीवियस मैंने एक वीडियो अपलोड की थी मेरे कलेक्शन के ऊपर, all diamond that I get from sorcerer tower. और यहाँ पे फिर मैं उनको दिखा, आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे डायमंड्स। तो अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो आप दोनों को मिला सकते हैं। तो मुझे कौन-कौन सा डायमंड मिला है मैं यहाँ एक एक करके गिनने वाला हूँ। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। पहली बात तो एक जैक्स मिला मुझे, तो जैक्स फ्यूज़न जीरो था, तो अभी फ्यूज़न वन हो गया।
रेडन फ्यूज़न टू हो चुका है, फ्यूज़न वन था। थ्री डायमंड्स काउंट करना गाइस, ठीक है। उसके बाद मिली मुझे जेड। हम्म जेड हो गई है फ्यूज़न फाइव, पहले फ्यूज़न ज़ीरो थी, तीन और पाँच हो गए आठ। फिर उसके बाद मिला कबाल, फ्यूज़न एट हो गया, फ्यूज़न फोर था पहले तो हो गया स्ट्राइक फोर्स स्कॉर्पियन, हो गए थर्टीन डायमंड्स। एंड उसके बाद मिला कौन सा कार्ड मिला था, हाँ क्लासिक रेडन, तो क्लासिक रेडन को मिला के हो गए करीब फोर्टीन डायमंड्स। एंड उसके बाद कौन सा डायमंड मिला था हमको देखना पड़ेगा, सब जीरो, हाँ सब जीरो फ्यूज़न वन था पहले, अब फ्यूज़न थ्री हो गया तो हो गए सिक्सटीन डायमंड्स। ना यहाँ तो सब सोसर टावर के थ्रू मिले थे मुझे। हम्म, और कौन सा डायमंड था, हाँ कोल्ड वार स्कॉर्पियन, तो हो गए करीब सेवनटीन डायमंड्स। एंड उसके बाद मिला मुझे इनजस्टिस टू रेडन, हो गए टोटल एटीन डायमंड्स। एक बार और देख लेते हैं कि कोई और डायमंड्स तो छूट नहीं रहा ना मेरे मुझसे, ना यहाँ तो कोई नहीं है। स्कारलेट भी बहुत पहले मिली थी, जैक्स भी नहीं मिला, फ्रेडी, किटाना ये सब पहले से ही थे, हम्म, डिवोरा भी नहीं मिली, केसी केज भी पहले से थी, रेप्टाइल भी नहीं मिला, हेल्सपॉन स्कॉर्पियन भी पहले से ही था मेरे पास, ट्रिमर भी पहले से ही था, लोइक कुंगलाओ, किटाना, कोल्ड वार, स्कारलेट, नहीं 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 ये सब पहले से थे मेरे पास। तो हाँ गाइस टोटल 18 डायमंड्स मिले मुझे करीब 31 मतलब साढ़े इकतीस हज़ार सोल्स के अंदर, मतलब करीब करीब 1730 या 40 सोल मुझे एक डायमंड का मतलब कॉस्ट पड़ा है। तो हाँ गाइस मैं कह सकता हूँ ये विन विन सिचुएशन। वीडियो की शुरुआत में मैं थोड़ा निराश हो गया था, बट सब कुछ बेस्ट है, जैसे कि मैंने प्रिडिक्ट किया था ये बेस्ट पैक है और अभी भी है। तो अगर मैं वहीं पे रुक जाता तो हो सकता था कि मैं आपको बता नहीं पाता और ये पैक बेकार में बदनाम हो जाता। बस एक प्रॉब्लम हो गई कि मैंने मिडिल का ओपनिंग आपको दिखाई नहीं, बट जैसा कि मैंने कहा कि आप चाहे तो मेरी प्रीवियस वीडियो को देखकर मिला सकते हैं कि कौन से डायमंड मेरे पास थे और कौन से डायमंड नहीं थे, तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, सायोनारा।